Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम औसत यानी एवरेज के बारे में सीखेंगे और उन सभी बातों को जानेंगे जिनको जान के हम एवरेज के हर एक क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। तो उन बातों को जानने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और उनको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले मैं एग्जाम्पल लेता हूँ। मान लीजिए कि एक स्टूडेंट के मार्क्स हमें दिए हुए हैं ट्वेल्थ क्लास के, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स हमें गिवन है, वो मार्क्स हैं physics, chemistry, math, chemistry, physics, Hindi, English में। वो मार्क्स कितने दिए हुए हैं, नाइन्टी, एट्टी, सेवेंटी, फिफ्टी और सिक्सटी, ये मार्क्स दिए हुए हैं और हमें इसका एवरेज फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो एवरेज क्या होता है, आप इन सभी टर्म्स को जोड़िए, नब्बे और अस्सी एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर और सत्तर दो सौ चालीस, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ बटे नंबर ऑफ टर्म्स पाँच है, तो एवरेज क्या आया सत्तर। तो मतलब क्या है इन चीज़ों का वो सीखते हैं। देखिए, हम सबसे पहले आपने क्या किया, इन सभी नंबरों को ऐड किया, ठीक है, इन नंबर को ऐड किया, ठीक है, और फिर डिवाइड में नंबर ऑफ टर्म करके आपने एवरेज लिखा सत्तर, ठीक है। सत्तर आपने एवरेज किया, सत्तर को आप फाइव टर्म में ऐसे भी लिख सकते हो, पाँच बार सत्तर, ठीक है, इन दोनों का जोड़ इक्वल रहेगा, ठीक है। मैंने क्या किया, इस फाइव को इधर ले गया, ठीक है, फिर मैंने उसको अलग अलग लिख दिया, ठीक है। तीन सौ पचास इनका जोड़ था, लेकिन इसकी जगह मैंने ये टर्म लिख दी, ठीक है, इसी से मैंने ये लिखा है, ठीक है। तो एवरेज का मतलब क्या है, एवरेज में हम क्या करते हैं, जो अलग अलग वैल्यूज हैं, ठीक है, ये अलग अलग वैल्यू हैं, इनके मैग्नीट्यूड को मैंने इक्वल कर दिया। अब मैग्नीट्यूड क्या है, एक जैसा, ठीक है। तो एवरेज का मतलब क्या है कि कोई भी नंबर जो हर टर्म पे इक्वल मैग्नीट्यूड का हो, ठीक है ना, हर स्टेप पे इक्वल मैग्नीट्यूड का, एक चीज तो ये चीज थी, ठीक है। और इसी चीज को हम ग्राफिकली देखते हैं तो हमारे पास क्या था, सब्जेक्ट दिए हुए थे, physics, chemistry, math, chemistry, physics, Hindi, English, उनके मार्क्स दिए हुए हैं नब्बे, अस्सी, सत्तर, साठ, पचास, ठीक है। हमने ये ऐड किए और नंबर ऑफ टर्म से डिवाइड किया तो हमारे पास एवरेज क्या आया, सत्तर। मैंने रेड लाइन लगा के इसको शो किया, ठीक है। अब थर्ड डायग्राम में मैंने क्या किया, जो सब्जेक्ट सत्तर से ऊपर, जिन जिस सब्जेक्ट में सत्तर से ऊपर मार्क्स आए हैं, जैसे कि मैथ में नब्बे आए हुए थे, ठीक है, तो ये फालतू के मार्क्स यानी एक्स्ट्रा मार्क्स उस सब्जेक्ट में ऐड किए जिस जो रेड लाइन से नीचे हैं, देखिए यहाँ पे ऐड किए। और ये जो एक्स्ट्रा मार्क्स हैं ये मैंने इंग्लिश वाले पेपर में ऐड कर दिए कर दिए, ठीक है। तो लास्ट स्टेप पे हमें कौन सा डायग्राम मिला, आप देख सकते हो हर सब्जेक्ट में इक्वल नंबर है। तो एवरेज में हम क्या करते हैं, हर एक टर्म की इक्वल वैल्यू कर देते हैं, ठीक है। अब दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ, ठीक। दू, दूसरा एग्जाम्पल क्या है, मान लीजिए मैं किसी एक टर्म को कैंसिल कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने कर दिया। अब मैं एवरेज निकालता हूँ, अस्सी और सत्तर डेढ़ सौ, दो सौ, दो सौ साठ, दो सौ साठ बटे चार, एवरेज क्या रहा पैंसठ, ठीक है। तो अ, अ, जो एवरेज के क्वेश्चन में अ, कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि एक नंबर काटने पे एवरेज घट गया या बढ़ गया, ठीक है। अब आप देख सकते हो पहले एवरेज कितना था सत्तर, अब एवरेज कितना है पैंसठ, तो ये कितना डिक्रीज हुआ, ये डिक्रीज हुआ माइनस का पाँच, ठीक है। ये किसी एक टर्म पे नहीं हुआ, ठीक है। दूसरी चीज सीखने की क्या है, एवरेज घटता या बढ़ता किसी एक टर्म पे नहीं है, ये सभी टर्म पे घटता या बढ़ता है। बट एक्चुअल में ये इसको कैसे लिखूं, टर्म देखिए कितनी है चार, ठीक है। तो ये कैसे होगा, पहले कितनी थी, हर टर्म की वैल्यू कितनी थी सत्तर, अब कितनी रह गई पैंसठ, ठीक है। अब टर्म पहले पाँच थी, अब चार है, लेकिन अब चार को चार के साथ कंपेयर करो, पहले सत्तर थी, अब कितनी रह गई पैंसठ, सत्तर थी पैंसठ, सत्तर थी पैंसठ, सत्तर थी पैंसठ, यानी जो डिक्रीज हुआ है एवरेज में हर टर्म पे हुआ है। तो दूसरी चीज हमें क्या सीखने को मिली कि इंक्रीज, इंक्रीज और डिक्रीज, डिक्रीज जो इंक्रीज यानी बढ़ना या फिर डिक्रीज यानी घटना in average always on every term, ठीक है, एवरी टर्म्स, ठीक है, सभी टर्म के ऊपर होगा, किसी एक टर्म पे आप नहीं करोगे, सभी के ऊपर, ठीक है। आप ये बात अगर समझ जाते हो तो एवरेज के जितने भी टफ क्वेश्चन हैं आप इजीली उनको सॉल्व कर सकते हो। चलिए अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स यानी फॉर्मूला को हम स्टडी करते हैं जिनकी हेल्प से हम एवरेज के कुछ बेसिक क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला है sum of n natural number, यानी एन प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालने का फॉर्मूला क्या है, ठीक है। तो n into n plus one by two, n क्या है नंबर ऑफ टर्म। तो अगर हमसे पूछा जाता है कि प्रथम कोई भी नंबर है, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए, तो सबसे पहले आपको जोड़ निकालना पड़ेगा, उसके लिए ये फॉर्मूला यूज कीजिए, डिवाइड बाय नंबर ऑफ टर्म। एक शॉर्ट ट्रिक्स भी है वो भी करेंगे, ठीक है। सेकंड जो फॉर्मूला है sum of first n odd natural number, देखिए प्रथम विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या है, हमें एन क्या है टर्म दी हुई है, तो एन का स्क्वायर कर दीजिए, वो इनका जोड़ आ जाएगा, ठीक है। फिर बाद में हम एवरेज फाइंड आउट कर सकते हैं इजीली। अगर सम प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालना हो, नंबर ऑफ टर्म और फिर नंबर ऑफ टर्म में एक जोड़ के गुणा कर दीजिए, यानी नंबर ऑफ टर्म अगर 25 है तो 25 गुना में 26, ठीक है। अब फोर्थ फॉर्मूला देखिए, sum of square of first n natural number. अगर हम स्क्वायर का सम निकालना चाहते हैं, ठीक है ना। तो एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म, तो n into n plus one, two n plus one by six, ये क्या है, सम है, ठीक है। अगर क्यूब का निकालना चाहते हैं, ठीक है ना, cube of first n natural number, तो क्यूब के लिए क्या है, वन का क्यूब, टू का क्यूब, इसके लिए फॉर्मूला क्या है, एन गुना n plus one by two फिर होल स्क्वायर, ठीक है। इन फॉर्मूला को याद करके हम सीरीज के जो सम फाइंड आउट कर सकते हैं जिनके लिए फॉर्मूला दिए हुए हैं, और उसको उसके बाद हम उनका एवरेज फाइंड आउट कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन करते हैं बेसिक। देखिए हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the average of fifty natural number. अब इसको शॉर्ट ट्रिक से भी कर सकते हैं और इस मेथड से भी कर सकते हैं। देखिए प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं का औसत, औसत कैसे निकालेंगे, औसत क्या होता है, एवरेज, ठीक है। कैसे होता है, सम ऑफ टर्म्स, यानी प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं का सम कैसे निकालोगे, इस फॉर्मूला से, n into n plus one by two, ठीक है। और डिवाइड में क्या करोगे, नंबर ऑफ टर्म, यानी कितनी दी हुई है, पचास, यानी आप एवरेज कैसे निकालोगे, पचास गुना इक्यावन और डिवाइड में क्या है टू, और नंबर ऑफ टर्म कितनी है पचास, कैंसिल कर दोगे तो इक्यावन बटे दो, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। एक शॉर्टकट मेथड क्या है, प्राकृतिक संख्याओं को लिखिए, एक दो तीन लिखते जाइए, कहाँ तक, पचास तक। देखिए अगर ये जो सीरीज दी हुई है, अगर ये एपी में है, एपी का मतलब होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, मतलब किन्हीं दो नंबर का डिफरेंस, एक और दो का डिफरेंस एक, दो और तीन का डिफरेंस एक, यानी जो गैप है दो नंबर के बीच का वो इक्वल हो, ठीक है। अगर सीरीज एपी में है तो आप एवरेज कैसे निकालोगे, आप पहले और लास्ट नंबर का एवरेज निकाल दीजिए। पहले पहला नंबर कितना दिया हुआ एक, लास्ट नंबर कितना दिया हुआ पचास, मैं उसका एवरेज निकाल रहा हूँ, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर रहा हूँ, पचास और एक इक्यावन, इक्यावन बटे दो, ये डायरेक्ट आ गया। आपको ये फॉर्मूला यूज करने की जरूरत नहीं पड़ी, आपने डायरेक्ट निकाल दिया, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन करते हैं, what is the average of first 199 natural even number. देखिए इवन नंबर कौन से होते हैं, दो चार छः आठ, चलते रहेंगे, ठीक है। अब इसको काउंट कीजिए, ये कौन सा इवन नंबर है, पहला, ये कौन सा है दूसरा, ठीक है, और ये कौन सा है तीसरा, ये चौथा। मतलब पहला इवन नंबर इस नंबर का दुगना है, ठीक है। तो हमें कौन सा इवन नंबर चाहिए, एक सौ निन्यानवे वा, ठीक है ना, क्योंकि बोला गया है एक सौ निन्यानवे इवन प्राकृतिक सम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो पहला इवन नंबर दो था, तो एक सौ निन्यानवे वा कौन सा रहेगा, दुगना, तीन सौ अठानवे। अब सीरीज देखिए एपी में है, डिफरेंस कितना है दो का, डिफरेंस कितना है दो का, डिफरेंस क्या है दो का, सारी सीरीज एपी में है। तो एवरेज कैसे निकालोगे, पहली टर्म को और लास्ट टर्म का एवरेज निकाल दीजिए। कैसे निकालोगे, दो जमा तीन सौ अठानवे बटे दो, तीन सौ अठानवे और दो चार सौ, चार सौ बटे दो, दो सौ एवरेज आ गया हमारे पास।
थर्ड क्वेश्चन सोल्व करते हैं। What is the average of first eighty odd number, यानी प्रथम अस्सी विषम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखिए नंबर कौन कौन से हैं, एक, तीन, पाँच, सात और चलते रहेंगे, ठीक है ना। तो इनको नंबरिंग दीजिए एक, दो, तीन, चार, अस्सी तक, ठीक है। हमें अस्सीवां विषम नंबर चाहिए, ठीक है, यहाँ पे। तो देखिए पहला क्या है, एक, फिर क्या है, आप इसका दुगना कीजिए, एक का दुगना एक, उसमें से एक घटा दीजिए एक आएगा। दो का दुगना कीजिए चार, चार में से एक घटा दीजिए तीन आएगा, ठीक है। तीन का दुगना छः, छः में से एक घटा दीजिए पाँच आएगा। तो मतलब हमें इसका दुगना करना है, एक सौ मतलब अस्सी का दुगना कीजिए एक सौ साठ, एक सौ साठ में से एक घटा दीजिए एक सौ उनसठ, ठीक है। तो मतलब अस्सीवां जो प्राकृतिक संख्या है वो एक सौ उनसठ है। अब इन, ये देखिए एपी में है या नहीं, डिफरेंस कितना है, दो का डिफरेंस क्या है, दो का डिफरेंस क्या है, दो का। तो ये एपी में है, एपी में एवरेज कैसे निकालते हैं, पहले और लास्ट टर्म का एवरेज निकाल दीजिए, वन प्लस एक सौ उनसठ बटे दो, एक सौ साठ बटे दो अस्सी, तो अस्सी हमारा क्या आ गया एवरेज, ठीक है। आपको फॉर्मूला यूज करने की जरूरत नहीं पड़ी। ये तब होगा जब सीरीज क्या हो, एपी में हो, ठीक है। अब आगे देखिए, what is the average of square of first twenty five natural number. तो स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन, तीन का स्क्वायर और कहाँ तक है, ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर तक, इनका हमें एवरेज निकालना है, ठीक है। तो इसमें एन क्या है, टर्म्स कितनी दी हुई है, पच्चीस। तो सबसे पहले हमें सम निकालना पड़ेगा। तो सम का फॉर्मूला क्या है, n into n plus one and two n plus one by six, ये क्या है, वर्क का है, ठीक है। और ये सम है, और एवरेज क्या होती है, एवरेज होती है सम यानी n into n plus one two n plus one by six, और बटे में क्या है, नंबर ऑफ टर्म, टर्म कितनी है एन, तो एन से एन कैंसिल। अब एन की वैल्यू पच्चीस रखिए, पच्चीस और एक छब्बीस गुना पच्चीस दूनी पचास और एक इक्यावन, इक्यावन बटे छः। तो आप इन, इन इनको कैंसिल कीजिए, दो पे तेरह, तीन सत्रह, ठीक है। सत्रह को तेरह से मल्टीप्लाई कीजिए, दो सौ इक्कीस क्या रहेगा हमारा एवरेज, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, what is the average of cube of first natural number. First natural number का आप औसत कैसे निकालोगे, मतलब क्यूब करके, यानी एक का क्यूब, दो का क्यूब और चलते रहिए ग्यारह का क्यूब, आपको इसका एवरेज फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है, n into n plus one by two, आप इनका स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। ये तो है सम, ठीक है। डिवाइड में क्या रहेगा, नंबर ऑफ टर्म, ठीक है। ये आ गया एवरेज, वैल्यू रखिए ग्यारह ग्यारह गुना बारह, ठीक है, बटे दो, ठीक, और डिवाइड में क्या है हमारे नंबर ऑफ टर्म यानी ग्यारह। अब ग्यारह को दो बार, बारह को दो बार, ठीक है, ग्यारह गुना ग्यारह गुना बारह गुना बारह डिवाइड में कितना है दो गुना दो और ग्यारह एक बार है, ठीक है। तो ग्यारह से ग्यारह कैंसिल, तीन बारह तीन छत्तीस, छत्तीस गुना ग्यारह, ठीक है। छत्तीस की ग्यारह के साथ कैसे करोगे, पहला डिजिट एज इट इज लिखो, लास्ट का डिजिट एज इट इज लिखो, दोनों डिजिट को जोड़ दो नौ, यानी किसी की भी ग्यारह से मल्टीप्लिकेशन करने की शॉर्ट ट्रिक्स है। तो हमारे पास जो नंबर आया तीन सौ छियानवे, ये एवरेज है।